हेलो फ्रेंट्स मेरा नाम है अंकित साहो और आप लोगों का वेलकम है मेरे यूटूब चैनल में तो फ्रेंट्स आज मैं वीडियो बना रहा हूँ FIRC के उपर FIRC होता है Foreign Invert Remittance Certificate तो FIRC आपको Export-Import Business में क्यों required है और ये कैसे आपको लेना होता है ये सारी चीज़े हम लोग discuss करेंगे वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपने मेरे चैनल को अभी तक सस्क्राइब नहीं किया है तो इसको सस्क्राइब कर लीजे आपको मेरे वीडियो अच्छे लगते हैं तो इस वीडियो को लाइक कर दीजे और शेयर कर दीजे तो अगर आपका इसके मीनिग में आप जाते हैं तो यहाँ पर शर्ण से जो इनवर्ट र Mmश आ रहा है उसका सेटिफिकट यह आपको क्यो रिक्वाइड है दिleader कि बहुत सारे हमारे पास YouTube पे comments आते हैं queries आती हैं कि sir मैं export करता हूँ और जो payments आ रही है मैं तो INR में ले रहा हूं via PayPal तो मुझे FIRC required नहीं है सर आप ही को FIRC required है यह mandatory है और FIRC यही proof करता है कि आपने foreign payment जो है वो accept करी है उसका जो proof का जो certificate होता है उसी को FIRC बोलते हैं तो यहाँ पे सबसे पहले thumb rule पे जाते हैं thumb rule यह कहता है कि अगर export वही transaction माना जाएगा जहां पर आप foreign currency accept कर रहे है foreign currency भी free convertible currency होनी चाहिए जितनी भी बड़ी currencies है वह उसमें आ जाती है dollars हो गए euros हो गए दिनार हो गया तो ऐसी बहुत पूरी list है उसकी तो वह currency आप accept कर रहे है और अगर आप किसी payment gateway के तुरू ले रहे है या वाया किसी bank से ले रहे है तो कोई भी आपका एक अपना bank है और बीच में कोई payment gateway तो payment gateway example PayPal का ले ले लेते है PayPal है पेपल है पेउनियर है पिंग पॉंग है तो इस तरह का कोई भी payment gateway आप यूज कर रहे है और वह payment gateway dollars receive कर रहे है और INR आपके bank में convert करके transfer कर रहे है तो आपका current account है इंडिया में उसमें वो INR ही डाल रहे है तो उस case में आपको compulsory FIRC required है और वो FIRC क्यो required है क्योंकि यह transaction यह export में तभी count होगा जब आप उसको proof करेंगे कि यहां पे foreign currency accept हुई है तो वो proof कैसे करेंगे जो PayPal है उसने तो dollar collect क लिए अब उसने उसको convert किया PayPal ने और INR में आपके bank को transfer किया तो आपके bank को तो उसने neft transfer किया जहां पर INR का transaction है तो आपके bank को कैसे बदा चलेगा कि यह foreign currency आई थी जब आप BRC लेने जाएंगे तो यह कैसे proof होगा कैसे validate होगा तो उसके लिए PayPal आपको एक FIRC देगा जिसक कि हम बात करें वो document proof करेगा कि यह international payment आई थी और इसको INR में convert किया है और आगे का जो process है फिर आपको bank से BRC लेना बढ़े है तो आपको जो भी payment gateway के थूँ आ रही है या किसी bank के थूँ आ रही है आपके bank के लावा किसी और bank से आ रही है जो convert कर रहा है उस case में आपको FIRC वो जो convert कर रहा है dollar to INR उससे लेनी पड़ेगी तब ही आपका bank जो है वो BRC process करेगा तो चलो फ्रेंड से वीडियो हैं close करता हूँ और वीडियो close करने से पहले आपको अगर online, offline, export, import की training जोइन करनी है अभी इसी मन्त आयमदाबाद में दो दिन की training है 28th Saturday full day training रहेगी तो दो दिन की training है website पे सारा detail है नीचे दिये वह WhatsApp नंबर पे आप में टीम को contact कर सकते हैं प्लस online trainings तो चलती रहती है तो आप वह भी join कर सकते हैं इसके लावा और भी बहुत साई services हैं अगर आप अपनी e-commerce website बनवाना चाहते है Amazon, eBay, ITC का account बनाना चाहते है, IC क लाइसेंस बनाना चाहते हैं तो यह सारी service अब हमाई website export वाला.com विजिट कर सकते हैं या नीचे दिये हुए numbers पे contact कर सकते हैं मेरी टीम को तो चलो फ्रेंट जी वीडियो ही close करता हूं ओके बाइबाए